जो लोगों की पति-पत्नी के आपस में बनती नहीं, जो लोग शादी करना चाहते पर शादी हो नहीं रही है, जिवन साथ ही मिलने ही रहा है, उनको एक अभुत, एक गुप्त साधना मैं बता रहा हूं, इसका प्रेयोप करे, पति-पत्नी की बनने लगेगी, और सासात में दिन की शादी नहीं हुई है, वो हो जाएगी, नियम में तुरुप से रोज साड़े बारा हजार जब हर रात्री को करे, शुद्ध सीधे हाथ की और दिया लगे, और उल्टे हाथ की और अगरवत्ती, बीच में आपके इश्ट देवी देवता की मूर्थी रखे या यंत्र, या तस्वीर रख दे, ना हो मूर्थी या यंत्र तो, और इस मंत्र का जब करे, मंत्र की मैं दिक्षा दे रहा हूं क्योंकि बिना दिक्षा के मंत्र काम नहीं करता, चम्रा पैना हो शरीर पे तो निकाल दीजिए, अशुद् पसाना और बाद में ये प्रोटकास को सुनना ओम अम्बे शिवायर शिवायर अम्बे ओम ओम अम्बे शिवायर शिवायर अम्बे ओम ओम अम्बे शिवायर शिवायर अम्बे ओम इस मंतर की दिक्षाद को प्राप्त हो गई है और आपने अगर दिल से आँग बनके लिए होगी तो मा के दर्शन भी आपको हुए है मामबा के इसके साड़े भारा हजार जब नौ रात्री एक आसन पे बैठ कर शुद्ध होकर सीधे हाथ पे गाय कागी का दिया जो जलना चाहिए जब तक मंतर चल रहे है उल्टे हाथ पे अगरवती जलते रहनी चाहिए बीच में पाक बर मा की मूर्ती मा का यंत्र आपकी इष्ट देवी की देवता की तो भी चलेगी और नहीं हो तो फोटो रखके गुरु को प्रणाम करके साड़े बारा हजार मंतर करे अवश्य विवाहिक जीवन में शुक्षांती आएगी शादी नहीं हो रही है जीवन साथी नहीं मिल रहा है अवश्य मिल जाएगा ये मां पे कृपा करेगी मा को प्रणाम गुरुची जैसे कि आपने ये बताया डिलेशनशिप के लिए ये मंत्र है अगर रिलेशनशिप में कोई तीसरा आगया है तो आप कुछ देंगे उसके लिए कि तीसरा हट जाए शांती से या तो कुछ ऐसा हो कि हम मंत्र कर जाये हैं वाई जो भी एंटर हुआ है वो निक अब मैं आपको एक बात बोताओंगा आप बुरा मत लगाना जब ही हम ऐसा कुछ टीवी पे रेडियो पे शोशल मीडिया पे देते हैं तब जादा तर तीसरा बीच में आया हुआ है वही इसका फाइदा उठाता है पती और पत्नी को लीगली वेड़ेड है वही अगर करे तो ही फाइदा हो ऐसा कुछ आप बीजिए ऐसा कुछ भी नहीं है अच्छा अच्छा तलवार से कुछी का भी सरकट सकता है अच्छा आपके खाने में भी आकर जहर दाल सकता है तो ठीक है उसके लिए हम पस्नली हितेश गुरुजी से जिसको भी कौंटक्ट करना है हम स्क्रीन पे नमबर दे रहे हैं वो आप कौंटक्ट कर सकते हैं अगर कोट केसी हैं तो हम कौन से मंत्र का नवराथिरी में लाब ले सकते हैं कोट केसिस के लिए सर्वोत्तम है मां बगला मुकी की उपासना आपको अवश्य मां बगला मुकी की उपासना करनी ही चाहिए अगर कोट केस से आप पीडित है तो पहली बाद दूसरी बात यह है कि अगर दिक्षित नहीं हो तो बगला मुकी का प्रेयोग बिल्कुल मत करना ह और अगर दिक्षा नहीं है तो अर्गला स्तोत्र का आप उच्छारन करिए जैन है तो भक्तामार स्तोत्र करिए इससे तुरंत मुक्ति होगी हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको अर्गला स्तोत्र मिल जाएगा